मेडिकल इंजीनियर की पढ़ाई करने के लिए फिलिपिन्स के भारत के करीब सो से ज्यादा चातर मनीला एरपोर्ट पर फसे होए हैं फिलिपिन सरकार ने उन्हें 72 घंटों के अंदर देश छोड़ने के लिए कहा था एरपोर्ट पर फसे चातरों में वहां मेडिकल की पढ़ाई कर रही दोर की वंतिका वर्मा भी शामिल है अवंतिका ने कहा यहां एरपोर्ट पर किराया बहुत जादा हो गया है फिर भी हमने जैसे तैसे फ्लाइट बुक की सड़कों पर करफ्यू जैसे महौल है हम किसी तरह एरपोर्ट पहुंचे कई घंटे बिठाय रखने के बाद हमें बॉर्डिंग पास चारी किये गए एमिग्रेशन हो जाने के बाद अब हमें कहा जा रहा है कि फ्लाइट नहीं जाएगी हमे सरकार से अपील है कि हमें जल्द से जल्द यहां से निकाले फिलिपिन से आने वाली जायतर फ्लाइट मलेशिया के रास्ते रास्ते ही भारत आती है बारा सरकार मलेशिया से आने वाली फ्लाइट पर रोक लगाने का निर्णिया तो ले लिया लेकिन आसपास के देशों में फसेफा चात्रों के लिए कोई वैकल्पिक विवस्ता नहीं की है दूतावास से मदद ना मिलने के कारण करीब पचास से ज्यादा चात्र जहां एरपोर्ट के बाहर फसे है कुवा लालपूर्ग में फसे भारते चात्रों और अन्य यात्रियों को एर एशिया एरलाइंस के व क्यां लिए उपिटी चात्रियॉ uncle कि अजाकत वहरते है जोीजित प्रिप्टाररे चांचने हमें वेटोड़्स संटावे हैं एके खमारे प्रम्टोस गजिए देषिछ है एके बडे सोब्सक्ताव ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को खिलिक करें हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें घंडे वाल के लेट एबेलमार के लेटेश.